अस्सलामुअलैकुम। मज़मून नवीसी عنوان बालिका दिन। महाराष्ट्र में हर साल तीन जनवरी को सावित्रीबाई के यौम पैदाइश के मौके पर बालिका दिन मनाया जाता है। सावित्रीबाई फुले एक मौलिमा थी। वो समाजी कामों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेती थी। वो एक शायरा भी थी। सावित्रीबाई का जन्म 3 जनवरी 1831 को सतारा के एक गांव नायगांव में हुआ। सावित्रीबाई फुले भारत की पहली खातून मौलिमा थी। सावित्रीबाई फुले ने औरतों की तालीम और उनके हक के लिए अहम खिदमात अंजाम दिए। उन्होंने भारत में मर्द ज़न मसावात के ताल्लुक से अहम किरदार अंजाम दिए। सावित्रीबाई फुले और ज्योतिराव फुले ने इन दोनों ने मिलकर पुणे में 1848 में लड़कियों के लिए पहला मदरसा कायम किया। समाज में लड़कियों के हक के लिए मसावात मर्द ज़न के ताल्लुक से और समाज में लड़कियों का मियार आला बनाने के लिए और लड़कियों को पैदा होते ही उन्हें मार दिया जाता था। इस ताल्लुक से बालिका दिन मनाया जाता है। लड़कियों को आला तालीम के मौके और उनका हक दिया जाए तो यकीनन लड़कियों का मियार बुलंद हो सकता है। लड़कियों की तरक्की के लिए मुख्तलिफ़ तंजीमें रियासती और कौमी सतह पर मुख्तलिफ़ प्रोग्राम अंजाम दे रही है, जैसे टीका मुहिम, खाना शुमारी, बचत गट, मुफ्त तालीम वगैरह। इन तंजीमों के कामों की वजह से लड़कियों के मेयार को आला बनाने में मदद मिल रही है। महाराष्ट्र में तमाम स्कूलों में बालिका दिन के मौके पर मुख्तलिफ प्रोग्राम रखे जाते हैं।
सोशल मीडिया के ज़रिए तमाम चैनलों पर लड़की बचाओ ये पैगाम दिया जाता है। इस काम को अंजाम देने के लिए मुख्तलिफ़ तंजीमें और समाजी तंजीमें शामिल होती है। लड़की बचाओ, लड़की पढ़ाओ, इस तरह के प्रोग्राम का इनेकाद पूरे महाराष्ट्र में किया जाता है। इस तरह से सावित्रीबाई फुले के यौम पैदाइश के मौके पर इनकी याद में इस तरह के प्रोग्राम का इनेकाद किया जाता है। आप गुल है, महक है, शफक है, चमक है। आप गुल है, महक है, शफक है, चमक है। इन लफ्ज़ों में पोशीदा है तस्वीर आपकी। शुक्रिया।